हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार विभिन्न प्रकार की भर्ती प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए आप सभी लोगों के साथ में जुड़ा हुआ हूं और मेरी ओर से जितना हो सकता है मैं निःशुल्क आप सभी लोगों के लिए सहायता कर रहा हूं। और जिसमें आपने देखा कि हमने रीट की पूरी मैथ्स यूट्यूब के ऊपर कंप्लीट फ्री पढ़ा दी। उसके बाद में 2nd Grade maths हमने कंप्लीट जो है एटी नाइन वीडियोज़ प्लस जो है अपलोड कर दिए हैं और, और भी वीडियोज़ अपलोड किए जाएंगे। मैथ्स कंप्लीट यूट्यूब पर अवेलेबल करवाएंगे हम। हमने lab assistant की फिजिक्स पूरी यूट्यूब पर कंप्लीट अवेलेबल करवाई, फिजिक्स 50 केमिस्ट्री भी करवाई, rajasthan जीके के वीडियोज़ अपलोड कर रखे हैं हमने, संगणक की स्टैटिक्स वगैरह कंप्लीट करवाई। और अब हमने एक नई वैकेंसी LDC जो 2022 में आने वाली है, आपको बता दूं दोस्तों, इसमें जो भी बताया जाएगा वो मेरे खुद के अनुभव के आधार पर बताया जाएगा। मेरा खुद का 2018 की जो लैब आपके LDC की वैकेंसी थी और lab assistant की वैकेंसी थी, दोनों में ही साथ में सिलेक्शन हुआ था और फिर मैंने lab assistant ज्वाइन किया है, क्योंकि आपको मैंने पहले भी इसके बारे में बताया हुआ है कि मुझे जो है टीचिंग में ही आना है और पढ़ाने में ज़्यादा इंटरेस्ट है और पढ़ने में ज़्यादा इंटरेस्ट है, इसीलिए। और दोस्तों आपको अगर किसी को विश्वास नहीं हो तो मेरा नाम प्रवीण सिंह है, ये आप सभी लोग जानते ही हैं। और रोल नंबर आपको मैं जो है यहाँ पर भर्ती के लिख कर बता देता हूँ। 2018 की रिजल्ट की पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेना और उसके अंदर 1924301, this is my roll number and my name is Praveen Singh, P R A V I N S I N G H, ये मेरा नाम है, ठीक है। और बाकी किसी को अगर मेरे नंबर जानने हैं तो मेरे नंबर थे दोस्तों 87, ठीक है। फर्स्ट पेपर जो था उसके अंदर थे मेरे 50% और सेकंड पेपर में थे 42 मार्क्स ओनली, जिसमें मेरा इंग्लिश और हिंदी था। आपको ये पूरा पैटर्न मैं अभी आगे बताने वाला हूँ अभी, ठीक है। तो ये LDC के मैंने अपने मार्क्स वगैरह बता दिए हैं आप लोगों को, और एप्लीकेशन नंबर भी अगर किसी को चाहिए हो, नहीं है फिर भी विश्वास, तो आप लोग जो है मेरे से व्हाट्सएप पर बात कर लीजिएगा, मैं आपको पूरा मेरा रिजल्ट ही सेंड कर दूंगा। यहाँ भी मैं ऐड कर रहा था बट वो हुआ नहीं, तो उस वजह से फिर मैंने जल्दी वीडियो बनाने की सोच ली, ठीक है। ये मेरा रोल नंबर है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। मैं LDC में सिलेक्टेड हूँ, क्योंकि किसी स्टूडेंट ने कहा था कि सर आप lab assistant में भी सिलेक्टेड थे, LDC में भी सिलेक्टेड हो, एनवीएस lab assistant में भी सिलेक्टेड हो, तो आप क्या सब में सिलेक्टेड हो? तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अभी तक मैं टोटल 8 एग्जाम में सिलेक्टेड हूँ, जिसमें कि आई I T J E आपका इंक्लूड है, ठीक है। और क्यों, कहाँ, कैसे हूँ वो सब बाद में बताएंगे। तो अभी मैं अब बात कर लेता हूँ LDC 2022 में जो वैकेंसी आने वाली है, बहुत जल्द इसकी वैकेंसी जो है विज्ञप्ति आपके सामने होगी। और इसकी योग्यता अभी तक जो है दोस्तों चेंज नहीं हुई है, तो मुझे नहीं लग रहा है कि अब चेंज भी होगी। तो इसकी योग्यता है दोस्तों 12th पास आउट होने चाहिए आप, ठीक है। और साथ में आपके पास में आर एस सी आई टी की डिग्री होनी चाहिए, ये मिनिमम है आर एस सी आई टी तो। इसके अलावा किसी के पास M C A, B C A, O level, P G D C A वगैरह जो भी होते हैं वो सब है तो वेल एंड गुड है, लेकिन ये होना जरूरी है। R S C I जो है वो कम मतलब कह सकते हैं मिनिमम क्वालिफिकेशन है कंप्यूटर नॉलेज की, ये है। तो बाद में आपके पास कुछ भी और नहीं है तो चलेगा, लेकिन और भी बहुत कुछ आपके पास में हो सकता है, तो आपके पास वो लेवल है तो भी चलेगा, पीजीडीसी है तो भी चलेगा, लेकिन जनरली बच्चों के पास ये नहीं होता है, आरएसएटी होती है, ठीक। तो आपकी योग्यता, अब ये जो भी रख रहा है वो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, बारहवीं पास होने चाहिए और आरएसएटी होनी चाहिए, ठीक है। चलो अब बात करते हैं कि इससे सिलेक्शन हो गया सर, तो कौन से विभाग इसमें मिल सकते हैं। तो आपका इसमें शासन सचिवालय जो जयपुर के अंदर इसकी पोस्टिंग होती है, मतलब आपकी जयपुर का जो सचिवालय स्थित है आप लोग सभी जानते ही हैं, वहाँ पर आपकी पोस्टिंग होगी। और वह उसके लिए जो है दोस्तों आपको टॉप रैंकर्स में आना पड़ेगा, मतलब आपकी कैटेगरी के आप टॉप रैंक में होने चाहिए, तो आपको वहाँ निश्चित रूप से ही जो है मिल जाएगा, ठीक है। फिर आप आरपीएससी के अंदर आपकी जॉब लग सकती है। और राज्य के जितने भी अधीनस्थ विभाग है, अधीनस्थ विभाग यानी आपके शिक्षा विभाग है, आपका आबकारी विभाग है, पुलिस विभाग है, जहां भी LDC की ज़रूरत होती है, कॉलेज विभाग है, संस्कृत विभाग है, ठीक है, सब जगह। क्योंकि हमारे कई एक दो स्टूडेंट है जो संस्कृत शिक्षा विभाग में लगे हैं, एक दो आबकारी में लगे हैं, जो lab assistant में भी सिलेक्टेड है। मैंने आपको वीडियो डाल रखा है यूट्यूब पे, राम सिंह जिनका नाम है वो lab assistant में भी सिलेक्टेड है और अभी आर आबकारी में ही वो काम कर रहे हैं, LDC है लेकिन वो, ठीक है। ऐसे ही एक दो और हैं जो कई एक शिक्षा विभाग के अंदर है आपके, एक कॉलेज विभाग के अंदर लगे हुए हैं, एक लड़की, एक छात्रा भी है हमारी स्टूडेंट, मतलब वो हमारी आबू रोड कॉलेज में ही लगी हुई है। तो आपको अलग अलग डिपार्टमेंट में जॉब करने का बेनिफिट मिलेगा इसमें। इसमें वेतनमान आपका होगा लेवल फाइव का, ठीक है। लेवल फाइव के अंदर बेसिक जो है आपका ये कह सकते हैं कि ट्रेनिंग पीरियड जो प्रोबेशन पीरियड होता है उसमें तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये आपको इन हैंड मिलते हैं। उसमें से आपका जो भी एन पी जो अभी ओ पी एस वाला जो जी पी एफ कटेगा, अभी एन पी एस पहले था अब ओ पी एस वापस लागू हो गया है, तो वहाँ जी पी एफ वगैरह कट कटा के आपके हाथ में लगभग बारह तेरह हज़ार बारह हज़ार रुपये के आसपास आ जाता है, ठीक है। तो ये वेतनमान हो गया, विभाग हो गया, और उसके बाद में आपका ये योग्यता हो गई है। अब हम बात करते हैं दोस्तों परीक्षा स्कीम की, क्योंकि सबसे ज़्यादा तो यही जरूरी है। देखो वैकेंसी आई नहीं है ना, तो उससे पहले पोस्ट कितनी है क्या है उसकी तो बात करने से ज़रूरी नहीं है, या कौन सा डिपार्टमेंट आप प्रेफरेंस दीजिएगा, क्योंकि ये जो तीन पीछे डिपार्टमेंट बताए हैं इसमें आपको प्रेफरेंस भी देनी होती है, तो वो सब कब जब वैकेंसी आ जाएगी। अभी वैकेंसी से पहले हमें ऑलरेडी क्या पता है, एक तो इसकी स्कीम पता है भाई, ठीक है, दूसरा इसकी योग्यता पता है, तो हम अभी से अपनी तैयारी में लग जाएँ। इसका सिलेबस क्या है वो मैं भी आगे डिस्कस करूँगा। तो अब यहाँ बात आ जाती है परीक्षा स्कीम की। तो इसके अंदर दो फेज होंगे दोस्तों आपके, पहला फेज और दूसरा फेज। पहला फेज होगा आपके नॉलेज के ऊपर, ठीक है, जिसमें दो पेपर होंगे। एक पेपर होगा जीके यानी जनरल नॉलेज, सामान्य ज्ञान, जिसमें rajasthan का सामान्य ज्ञान होगा, जीएस यानी कि सामान्य विज्ञान, जनरल साइंस, और गणित, ठीक है, यानी मैथ्स। ये तीन सब्जेक्ट मिल करके इनका सिलेबस क्या है अभी आगे डिस्कस होगा। इन तीनों का एक पेपर होगा आपके, ठीक है, और वो कितने नंबर का होगा, सौ नंबर का।
ऐसे ही एक आपके होगा हिंदी और इंग्लिश का दूसरा पेपर, वो भी आपके कितने नंबर का होगा, 100 नंबर का होगा, ठीक है। जीके जीएस गणित 100 नंबर की, 100 नंबर की हिंदी इंग्लिश, ये 200 नंबर का है आपके। और इसमें आपको जो है आपके 200 में से आप जितने ला सकते हैं उतने लाने का प्रयास करिएगा, क्योंकि जितने ज़्यादा होंगे उतने ही ज़्यादा आपको टाइपिंग में थोड़ी सी कम दिक्कत देंगे, क्योंकि इसमें अगर ज़्यादा मार्क्स हैं तो आप टाइपिंग में थोड़े कम भी ले आते हैं, 5-7 नंबर, तो आपका एडजस्ट हो जाता है, ठीक है। चलो, हिंदी टाइपिंग होगी आपके 50 नंबर की, इंग्लिश टाइपिंग होगी 50 नंबर की। टाइपिंग मतलब सिर्फ टाइपिंग नहीं है, इसमें दो फेज रहेंगे, एक टाइपिंग की स्पीड देखी जाएगी और एक एफिशिएंसी देखी जाएगी, ठीक है। स्पीड मतलब आप कितना फास्ट टाइपिंग करते हैं, लगभग अगर आप 20 से 25 मिनट्स जो है पर मिनट होते हैं, अगर आपके वर्ड पर मिनट होते हैं तो आप इजीली इसमें क्रैक कर जाते हैं आरपीएससी वाले में। तो हाई कोर्ट में थोड़ी सी ज़्यादा चाहिए होती है। और एफिशिएंसी की बात की जाए तो एफिशिएंसी के अंदर आपको जो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, माइक्रो ये पावर पॉइंट है, इसमें कुछ काम करवाया जाता है, हिंदी में आपको टाइप करवाया जाएगा इसके अंदर, या आपसे जो है डेकोरेट वगैरह करवाया जाएगा, इस टाइप का कुछ वर्क करवाया जाएगा। आपकी एफिशिएंसी देखी जाएगी, मतलब दक्षता देखी जाएगी कि आप कंप्यूटर फील्ड में कितनी दक्षता रखते हैं। तो वो आपके होगा 25-25 नंबर का। तो 50 नंबर का हिंदी में काम करवाया जाएगा आपसे और 50 नंबर का आपका इंग्लिश में काम करवाया जाएगा, क्योंकि इंग्लिश में भी स्पीड 25 की चेक की जाए, 25 नंबर की, और एफिशिएंसी 25 नंबर की। तो ये कितना हुआ, ये आपका हुआ 100 नंबर। तो लगभग आप ये समझ गए कि 100 नंबर, 100 नंबर, 100 नंबर, यानी कि टोटल आपके पास में है 300 नंबर। अब 300 में से आपको नंबर लाने हैं, जितने ज़्यादा नंबर उतना ज़्यादा आपका जल्दी सिलेक्शन। समझ में आ गई बात। रिटर्न में आप यहाँ पर 200 में से अगर दोस्तों प्रयास करिए कि आप 150 तक पहुँच जाते हैं तो आपको यहाँ पर फिर कम लाने पड़ेंगे। यहाँ आपने 50-60 नंबर भी लाए तो हो जाएगा सिलेक्शन, क्योंकि लोग एफिशिएंसी के अंदर 25 में से 25 ले आते हैं, स्पीड के अंदर 10-15 तक पहुंच जाते हैं, कि इसमें भी एक रूल रहता है कि इतनी लाइन लिखी तो इतने नंबर, इतनी लाइन इतने नंबर, वो सब बाद में जब वैकेंसी आ जाएगी तब क्वालिफाई किया जाता है, हर बार चेंज कर देते हैं ये अपनी मर्जी से, ठीक है। तो आपको 300 नंबर का पेपर है अल्टीमेटली, जिसमें से 200 नंबर आपके नॉलेज का है, यानी 2/3 तो आपके नॉलेज का है, 1/3 आपके किसका है दोस्तों, मेहनत का, यानी आपके टाइपिंग वगैरह का, ठीक है। तो टाइपिंग के लिए मैं अभी से यही सजेस्ट करूंगा कि अभी से टाइपिंग में अपना टाइम वेस्ट करने नहीं लगना है, क्योंकि मेरे साथ में कई ऐसे स्टूडेंट थे जिन्होंने परीक्षा से पहले ही टाइपिंग स्टार्ट कर दी थी कि हम पहले टाइपिंग निकल जाए, बस पेपर तो हम निकाल लेंगे, और पेपर निकला ही नहीं, टाइपिंग काम नहीं आई। तो पहले टाइपिंग नहीं करनी है, पहले पेपर की तैयारी करें। आप पेपर के एग्जाम के अकॉर्डिंग पूरा जो ये 5 सब्जेक्ट है, जीके, जीएस, गणित, हिंदी, इंग्लिश, इन 5 सब्जेक्ट में से आप पांचों पांच सब्जेक्ट एक एक बार पढ़ चुके हो आपको अच्छे से दो चार सब्जेक्ट ऐसी है जैसे मैथ्स से तो आपको पता चल गया कि आप लगभग इसके जितने भी क्वेश्चन आएंगे सब कर सकते हैं, हिंदी इंग्लिश बहुत अच्छी हो गई है। उसके बाद में आप क्या करिए, फिर आप टाइपिंग थोड़ी थोड़ी स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। फिर वापस जब एग्जाम आ जाए तो टाइपिंग छोड़ दीजिए, वापस एग्जाम पर लगिए। फिर एग्जाम के बाद में आपके जब भी आप कट ऑफ का वीडियो देख ही रहते हैं होते हैं भाई, लगभग आप अगर भाई सिक्सटी परसेंट मार्क्स आ जाते हैं तो आप मान लेते हैं कि अपना हो जाएगा, तो फिर आप आगे जो है टाइपिंग के लिए लग जाइए, या आप एग्जाम दे के आइए और एक दो दिन रेस्ट करिए और टाइपिंग में लग जाइए। अब हम सिलेबस की बात करते हैं। तो सिलेबस दोस्तों देखिए, ये है हमारे सामने हमारा सिलेबस, ठीक है। ये देखिएगा, सबसे पहले हम बात करेंगे सामान्य ज्ञान की। किसकी? सामान्य ज्ञान की। ये देख लो हमारे सामने है, ठीक है। आपका R S, R M S S B जो बोर्ड है वो करवाता है, और सामान्य ज्ञान की बात कर रहे हैं हम पहले कि सामान्य ज्ञान में आपको क्या पढ़ना है। अब सामान्य ज्ञान के अंदर देखें तो सबसे पहले दे रखा है सामयिक मामले, यानी कि करंट अफेयर, ठीक है। लेकिन मैं किसी भी स्टूडेंट को नहीं कहूँगा कि ये पढ़ें। जैसा कि मैंने lab assistant में भी कहा था, साइकोलॉजी मत पढ़ो, साइकोलॉजी मत पढ़ो, फिर भी पता नहीं लोगों ने कितनी किताबें खरीदी, कहाँ कहाँ से कैसे कैसे पढ़ा, लास्ट में देखा गया कि एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं। ऐसे ही करंट अफेयर का क्वेश्चन जो है दोस्तों, इतने बड़े सिलेबस में देखो क्या क्या है, सामान्य ज्ञान है, सामान्य विज्ञान है और आपकी गणित है। इन तीन में सामान्य विज्ञान में, सामान्य ज्ञान के अंदर अभी अगर करंट अफेयर के लिए आप डेली चार चार घंटे वेस्ट करते हैं तो कोई औचित्य नहीं है। अभी ही मना कर रहा हूँ, इसको कैसे तैयार करना है, कब करना है, सब बताऊंगा। मैंने खुद ने क्रैक किया है इजीली। मतलब मैं बता दूं दोस्तों, अच्छे से अगर तैयारी करी हो तो इस एग्जाम में आप इजीली सिलेक्शन ले जाते हैं भाई। पर तैयारी है एक राइट वे की, एक राइट स्ट्रेटजिक तरीके से तैयारी करने की, तो वो कौन बताएगा वो मैं आपको बताऊंगा। वैसे वैसे आप करोगे तो निश्चित रूप से ही आप सफलता प्राप्त कर जाओगे, ठीक है। फिर दूसरी सब्जेक्ट है आपके भूगोल, तो बिल्कुल इसको पढ़ना है बहुत अच्छे तरीके से। देखो rajasthan की जलवायु में कोपेन थार्नवेट को रट लेना, ठीक है। वनस्पति, मृदा, प्रमुख भौतिक विभाग, मानव संसाधन में जनसंख्या, जनजातीय, भौतिक आपके प्राकृतिक संसाधन, खनिज, जल, वायु, पशु, वन्य पर्यावरण संरक्षण, ये सब यानी rajasthan का भूगोल पढ़ना है। पढ़ लो, रट मारो, अभी से rajasthan का भूगोल पढ़ना स्टार्ट कर दो, क्योंकि आपने पढ़ भी रखा है, ठीक है। तो rajasthan का भूगोल आप बहुत अच्छे तरीके से इसमें जो जो टॉपिक दे रखे हैं अभी से ही लग जाइए अच्छे तरीके से तैयारी करने, ठीक है। rajasthan का भूगोल आपको पढ़ना है। भारत की पारिस्थितिकी एवं वन पर्यावरण के अंदर आपको इसमें सिर्फ और सिर्फ अभी क्या पढ़ने हैं कि जितने भी अपने वन्य जीव अभ्यारण्य हैं उनके बारे में, भारत के जितने भी हैं उन सबको पढ़ लीजिएगा। इसके ऊपर मैं एक वीडियो लाऊंगा, वो देख लेना। आपके सभी अभ्यारण्य एक ही वीडियो में हम कंप्लीट कर देंगे और उसके बाद आपको भारत की पारिस्थितिकी एवं वन्य पर्यावरण में कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। फिर rajasthan में कृषि एवं आर्थिक विकास, तो rajasthan की प्रमुख फसलें कौन-कौन सी है, कृषि आधारित उद्योग, ये आपका इकोनॉमिक्स भी कह सकते हैं और आप ज्योग्राफी भी कह सकते हैं। और इसके अंदर करंट के थोड़े से इशू ऐड करने के लिए आप इकोनॉमिक सर्वे जो आता है वो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इकोनॉमिक आर्थिक समीक्षा जो आती है ना आपकी, उसको आप एक बार ज़रूर इसमें जो है जो जो टॉपिक दे रखे हैं, जैसे फसल वाला टॉपिक आप पढ़ लेना, सिंचाई परियोजनाओं से रिलेटेड कुछ और भी मरुभूमि से संबंधित जो परियोजनाएं हैं, हस्त उद्योग से संबंधित है, उनको आप पढ़ लीजिएगा। तो ये आपका इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी का पोर्शन इंक्लूड है। मतलब अभी ये जो वन टू थ्री तीन पार्ट दे रखे थे, इन तीनों में से एक ही बात समझ में आई कि rajasthan की ज्योग्राफी को हमें पूरा पढ़ना है और rajasthan की इकोनॉमिक्स में कृषि और आपकी क्या पढ़ना है, सिंचाई परियोजना और मरुभूमि से संबंधित परियोजनाएं और हस्त उद्योग, ये चार चीज़ें पढ़नी है, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना। तो इतने बड़े तीन पोर्शन में क्या पढ़ना है, सिर्फ rajasthan की ज्योग्राफी। फिर rajasthan की इतिहास एवं कला संस्कृति में आप इतिहास के बारे में मत पढ़िएगा, पहले आप कला संस्कृति तैयार करिएगा। मेले, त्यौहार, रीति रिवाज, वेशभूषा, आभूषण, संत, कवि, योद्धा, लोक देवता, देवियाँ, सांप्रदायिक सौहार्द, लोकगीत, लोक नृत्य, लोक भाषा, साहित्य और राजनीतिक पुनर्गठन और स्वतंत्रता आंदोलन, ये दो टॉपिक बहुत अच्छे से तैयार करिएगा। इसके अंदर आप एकीकरण कह सकते हैं, आप इसमें जो है हमारे किसान आंदोलन वगैरह कह सकते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति rajasthan से कह सकते हैं, इनको आपको पढ़ना है। मध्यकालीन जो इतिहास है इसके बारे में बाद में मैं आपको बता दूंगा कि कौन-कौन से राजाओं के बारे में आपको पढ़ के जाना है, बस वो वो राजा की थोड़ी-थोड़ी जानकारी लेकर जाइएगा, आप सिलेक्शन करवा लेंगे। क्यों? क्योंकि हम दोस्तों किस में अटकते हैं, हम क्या करते हैं, जैसे ही वैकेंसी आई देखते हैं इतिहास में अच्छा यही है, इतिहास की किताब लेके बैठ गए और वो इतिहास पूरा होता नहीं है और हम इतिहास रच देते हैं बस इस बात का कि हमने इतने एग्जाम दिए लेकिन आज तक सिलेक्शन नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि सिलेक्शन तो वो लेके जा रहे हैं जो काम की चीज़ें पढ़ रहे हैं, हम तो वो पढ़ रहे हैं ना जो कभी आता ही नहीं है। हम इतिहास में ऐसी ऐसी चीज़ें पढ़ रहे हैं जो हमारे सिलेबस में नहीं है। अब यहाँ क्या लिखा है, मध्यकालीन इतिहास, इसका मतलब क्या हुआ कि मध्यकाल का जितना भी इतिहास है सब पढ़ना है। तो सब पढ़ने बैठोगे ना तो भाई साहब पूरा नहीं होगा, एग्जाम आके चली जाएगी। तो इसलिए ऐसे लफड़े में नहीं पढ़ना, आपने पहले जो चीज़ तैयार हो सकती है उसको बहुत अच्छे से तैयार कर लें तो हमारा निश्चित रूप से सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। फिर ये वापस देख लो, आपके इकोनॉमिक्स ही कह सकते हैं, ये उद्योग और औद्योगिक क्षेत्र ये इसी के साथ में है, ये और ये लग पूरा पैटर्न सेम ही है, ये कुछ नहीं अलग, ठीक है। कच्चे माल, खनिज आधारित बड़े छोटे कुटीर उद्योग की बताई दिया, खनिज पढ़ोगे तो ये सब पढ़ना ही है। ऊर्जा के विभिन्न स्रोत पढ़ लो, जल विद्युत ऊर्जा, तापीय ऊर्जा, पवन, पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, इन सभी के बारे में आप अच्छे से पढ़ लीजिए। तो अगर हम देखें तो सामान्य ज्ञान में क्या दे रखा है, पॉलिटी दे रखी है क्या? नहीं, तो नहीं पढ़नी है। क्या पढ़ना है? भारत के बारे में पूरी भारत की हिस्ट्री पढ़नी है क्या? नहीं। भारत की इकोनॉमिक्स पढ़नी है क्या? नहीं। भारत की पॉलिटी नहीं, भारत की ज्योग्राफी नहीं, कुछ नहीं पढ़ना है। तो केवल क्या, rajasthan की ज्योग्राफी और rajasthan का आर्ट एंड कल्चर और rajasthan की इकोनॉमिक्स, ये तीन चीज़ें पढ़नी है। इकोनॉमिक्स में भी क्या पढ़ना है, उद्योगों के बारे में, फसल के बारे में और ऊर्जा संसाधन के बारे में। समझ में आ गई बात? तो इन चीज़ों के बारे में ही आपको पढ़ना है, ज़्यादा चीज़ें नहीं पढ़नी है। तो आप यहाँ नोट करिए कि सबसे पहले आपको पूरा क्या करना है, सबसे पहले आपको rajasthan ज्योग्राफी पूरी करनी है। उसके बाद में rajasthan ज्योग्राफी जब आप एक बार पढ़ लें, उसके बाद आप स्टार्ट करेंगे rajasthan का आर्ट एंड कल्चर, ठीक है, ओनली rajasthan का, और साथ में रिवाइज करते रहेंगे rajasthan ज्योग्राफी। और लास्ट में एग्जाम टाइम आते आते आप इकोनॉमिक सर्वे को ऐड करते हुए इकोनॉमी पढ़ेंगे। किसकी इकोनॉमी पढ़ेंगे? ओनली एंड ओनली rajasthan की। तो ये तीन पोर्शन तैयार हो गए। आपका सामान्य ज्ञान जो है लगभग 33 नंबर का आएगा, क्योंकि 100 नंबर का है, 100 में तीन पार्ट है, सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान और गणित। तो तीनों लगभग सेम सेम के रहते हैं, 30 30 35 30 35 30 35 के रहते हैं, ठीक है। कोई 35 का होगा तो दूसरा 30 का हो जाएगा, तो वो फिर आपके कितना का हो जाएगा, 25 का हो जाएगा। ऐसे होकर के 100 नंबर हो जाते हैं। तो लगभग हम कह रहे हैं थर्ड पोर्शन माने तो 33 नंबर का पोर्शन है, कौन सा? Rajasthan geography, art and culture और इकोनॉमिक्स, बस। तो ये पूरा कर लेना है, ठीक है। चलो अब बात करते हैं दैनिक विज्ञान की, यानी कि एवरीडे साइंस की, जिसके लगभग 33 नंबर हम मान सकते हैं, ठीक है, 33 नंबर इसके भी मानेंगे। तो इसके अंदर क्या पूछा जाएगा, तो आपके देखो भौतिक और रासायनिक परिवर्तन क्या है, ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रिया क्या है, और उत्प्रेरक क्या होते हैं, कैटलिस्ट क्या होते हैं, इसके बारे में पढ़ना है। धातु अधातु, इनके प्रमुख यौगिक, सामान्य जीवन में प्रयुक्त कुछ महत्वपूर्ण यौगिकों के बारे में पढ़ना है, ठीक है। कार्बन और कार्बन के महत्वपूर्ण यौगिक जो भी है, ठीक है, कौन कौन से, ग्रेफाइट वगैरह, हीरा वगैरह, इनके बारे में। फिर हाइड्रोकार्बन, कार्बन के जितने भी अपर रूप अभी बता दिए, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और फ्रीऑन के बारे में पढ़ना है, सीएनजी के बारे में पढ़ना है, बहुलक के बारे में, साबुन और अपमार्जक के बारे में पढ़ना है। फिर प्रकाश का परावर्तन, इसके नियम, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, लेंस के प्रकार, दृष्टि दोष और उनके निवारण को पढ़ना है। और आगे क्या है पहले वो देख लेते हैं, फिर मैं आपको डिस्कस करता हूँ कि इसमें कहाँ से क्या पढ़ना है और मैं क्या-क्या पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो ये देखिए, अब फिर आपको पढ़ना है इलेक्ट्रिसिटी यानी विद्युत के बारे में, विद्युत धारा क्या है, ओम का नियम क्या कहता है, विद्युत सेल क्या है। अब ओम के नियम का लास्ट ईयर 2018 में डायरेक्ट क्वेश्चन था, ये इस टाइप का एक ग्राफ दिया था, तीन अलग अलग, बताइए इसमें से कौन ओमिक है और कौन सा नहीं है। तो ओमिक वो होते हैं जो ओम का नियम फॉलो करते हैं। फेराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम है, विद्युत जनित्र क्या होता है, विद्युत मोटर, घरों में विद्युत संयोजन जो व्यवस्था होती है इसका डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था। घरों में काम आने वाली जो विद्युत युक्तियां हैं उनकी कार्यविधि क्या है, उनके रख रखाव और उनके उपयोग में लेते समय सावधानियां क्या रखनी है, यानी कि आपके पंखा है, ट्यूबलाइट है, बल्ब है, आपके मोबाइल चार्जर है, लैपटॉप चार्जर है, इनको इनके बारे में, ठीक। फिर अंतरिक्ष और सूचना प्रौद्योगिकी के बारे में, भारत का अंतरिक्ष अनुसंधान कार्यक्रम और सूचना प्रौद्योगिकी क्या है, आनुवांशिकी से संबंधित सामान्य शब्दावलियाँ, मेंडल के आनुवांशिकता के नियम क्या थे, गुणसूत्रों की संरचना कैसे होती है, न्यूक्लिक अम्ल क्या होते हैं, प्रोटीन संश्लेषण का केंद्रीय सिद्धांत क्या कहता है, मनुष्य में लिंग निर्धारण कैसे होता है। तो भाई क्या होता है, ये एक्स एक्स है, ये एक्स वाई है, फिर एक्स एक्स हो जाएगा, X X Y, X Y, ये ऐसे चार पैटर्न बनता है बस।
वो है आपका लिंग निर्धारण। एक आधे पाँच मिनट का काम है और इससे एक क्वेश्चन आता है हर बार। पर्यावरण अध्ययन, एनवायरमेंटल स्टडी पढ़ना है तो एनवायरमेंटल स्टडी के लिए बेस्ट सोर्स है, अभी ही मैं बता देता हूँ। लो भाई साहब, जो ट्वेल्थ क्लास की बायोलॉजी है उसकी एनसीईआरटी में वैसे ही पढ़ा रहा हूँ एनवायरनमेंट के लिए, वही पूरा पोर्शन आपके ये सिलेबस में है, आप वहाँ से पढ़ लीजिए। तो ट्वेल्थ की एनसीईआरटी चल रही है, वहाँ से वीडियो देख लेना, ठीक है। जिसमें पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना है, पारिस्थितिकी तंत्र के जो जैविक घटक हैं, आपके ऊर्जा प्रवाह कैसे होती है, भू रासायनिक चक्र क्या है, जैव प्रौद्योगिकी के बारे में पढ़ना है, बायोटेक्नोलॉजी सामान्य जानकारी इसकी होनी चाहिए, जैव पेटेंट क्या होता है, नई पादप किस्मों का परिवर्तन कैसे होता है, ट्रांसजेनिक जीन या पराजीनी जीव क्या होते हैं, जंतुओं का आर्थिक महत्व ये आपके एनसीईआरटी में दे रखा है, मैं बता दूंगा, पादपों का महत्व, रक्त समूह, रक्तदान, R S A, R H factor जो होता है हमारा, रोगाणु और मानव स्वास्थ्य, कुपोषण, मानव स्वास्थ्य, मानव रोग कारण और उनके निवारण, मतलब आपको जनरल साइंस के बारे में पढ़ना है। और इन सब को जो है दोस्तों मैं आपको बिल्कुल निःशुल्क रूप से यूट्यूब के ऊपर कंप्लीट पढ़ा दूंगा, आपको कहीं भी किसी प्रकार का कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और मैंने आपको जैसा lab assistant में बोला था करवाऊंगा पूरा सिलेबस, तो lab assistant के एग्जाम से 12 दिन पहले यूट्यूब पर एकमात्र मेरा चैनल था जिसने पूरा करवा दिया था, 12 दिन पहले। अरे लोग पेड कोर्स का पूरा नहीं करवा पाए थे, हमने फ्री का कोर्स 12 दिन पहले यूट्यूब पर अपलोड करके रख दिया था। लोग 12 दिन पहले क्लासें स्टार्ट करते हैं और कहते हैं हमने आपके लिए ये मैराथन क्लास लगा दी, वो लगा दी, और उस मैराथन से एक भी बच्चे का अगर सिलेक्शन हुआ हो तो बता दीजिए। अरे ऐसे ही फ्री एजुकेशन नहीं दी जा सकती, लेकिन हमारे यही प्रॉब्लम आती है कि हमने फ्री एजुकेशन दी लेकिन बहुत कम बच्चों ने उसे अप्रिशिएट किया। एक वीडियो है जिसपे 6000 व्यू है, बाकी पे देख रहे हैं तीन सौ, तीन सौ व्यू है। क्यों? क्योंकि उनको पढ़ना नहीं है, मैराथन देखनी है। अरे मैराथन से सिलेक्शन नहीं हुआ, सिलेक्शन तो इस बार भी देख लो 30 के 30 क्वेश्चन हमारी क्लास से आ गए। मेहनत करनी है तो निश्चित रूप से डेली क्लास अटेंड करनी पड़ेगी, पूरी की पूरी साइंस, पूरा का पूरा सामान्य ज्ञान और पूरी गणित मैं पढ़ा दूंगा और आपका सिलेक्शन करवा के दिखाऊंगा आपको, ठीक है। अब गणित में सिलेबस देख लेते हैं, मैंने सिलेबस इसका बता दिया। ये पीडीएफ आपको जो है आपके हमारे टेलीग्राम चैनल RAJASTHAN ACADEMY SIROHI पर मिल जाएगा। गणित में देखो आपके है वैदिक विधि से पूर्ण संख्याओं का वर्ग निकालना, ठीक है, घनमूल, वर्गमूल, घनमूल छः अंकों की संख्याओं तक, घनमूल कितनी संख्याओं तक, छः अंक की संख्या तक, यानी 1 2 3 4 5 6, इतनी बड़ी संख्या तक आपको घनमूल निकालना आना चाहिए। गुणनखंड, बहुपद के गुणनखंड, गुणनखंड, समीकरण, दो चरों वाले रैखिक समीकरण, द्विघात समीकरण और लघु गुणक। अरे भाई मैथ्स में तो अपन जो है बादशाह हैं, जब 2nd Grade की मैथ्स पढ़ा सकते हैं तो ये छोटी मोटी मैथ्स क्यों नहीं पढ़ाएंगे भाई। रीट की पूरी मैथ्स पढ़ा रखी है यूट्यूब के ऊपर, तो ये मैं पूरी करवा दूंगा आपको, ठीक है। ये सब टॉपिक पढ़ा भी रखे हैं यूट्यूब पे, अगर आप जाके देखेंगे तो रीट के अंदर ये सब पढ़ा रखे हैं, वहाँ से आप एक बार अपनी जो है क्या कर लीजिए, अरे एक बार जो है रिवाइज कर लीजिए और फिर जब मैं लैब LDC लेवल का पढ़ाऊंगा तो आपका और अच्छे से तैयार हो जाएगा। अनुपात, समानुपात, प्रतिशतता, लाभ हानि, साधारण ब्याज, सरल ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, बट्टा, एक बिंदु से बनने वाले कोण, रेखा, सरल रेखा, आंतरिक दूरी, ये सब पढ़ा दूंगा मैं, ठीक है। समतल आकृति का क्षेत्रफल, परिधि, ये बेलन वेलन सब, अरे ये पूरा पढ़ा रखा है, एक ही वीडियो अवेलेबल है, nd Grade का भी है, वो 1st Grade सब जगह काम आएगा, देख लो उसको एक बार, दो से ढाई घंटे का वीडियो है, उसमें ये पूरा समतल आकृति के क्षेत्रफल से लेकर घन, घनाभ, गोले, शंकु, बेलन, इन सब के आयतन, पृष्ठ क्षेत्रफल, वक्र क्षेत्रफल, प्रकोशन वगैरह सब करवा दिया उसमें। फिर त्रिकोणमिति का भी एक पूरा बढ़िया वीडियो अवेलेबल है, जाकर देख लो, पूरी हो जाएगी। आंकड़ों का चित्रों द्वारा निरूपण, ये मैं आपको पढ़ा दूंगा, ये स्टैटिक्स का पोर्शन है। स्टैटिक्स मैंने इन्वेस्टिगेशन एग्जाम के लिए यूट्यूब पर पूरी करवा रखी है, देखिएगा, वहाँ आपको ये चीज़ मिल जाएगी। बाकी मैं और अच्छे से आपको क्लियर करवा दूंगा। ये बता दिया, ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ ही, सॉरी नंबर ऑफ क्वेश्चन डेढ़ सौ होंगे और सौ नंबर का पेपर होगा। तीन घंटे आपको मिलने वाले हैं, सभी क्वेश्चन के इक्वल मार्क्स हैं, नेगेटिव मार्किंग होनी ही होनी है। तो ये था आपके फर्स्ट पेपर का पैटर्न, जिसके अंदर मैं आपको ये जितनी भी सब्जेक्ट दे रखी है सिलेबस में आपके, ये कंप्लीट रूप से आपको यूट्यूब के ऊपर अवेलेबल करवाने वाला हूँ। बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा, आप लोगों का काम बना दूंगा मैंने, जैसे lab assistant में पूरा करवा दिया वैसे इसमें पूरा करवा दूंगा, ठीक है। चलो अब बात आ जाती है दोस्तों आपके किसकी, तो सेकेंड पेपर की। सेकेंड पेपर कौन सा है भाई, हिंदी इंग्लिश वाला। तो हिंदी में आपके देखो ये रहा सिलेबस, ठीक है। हिंदी में क्या है, संधि है, संधि विच्छेद है, सामासिक पदों की रचना यानी समास के बारे में पढ़ना है, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द, और ये सब मैंने यूट्यूब पर करवा रखे हैं। जो आपकी नाइन टू ट्वेल्थ की जो एक हिंदी व्याकरण की बुक है ना, वो मैंने यूट्यूब के ऊपर ऑलरेडी अपलोड कर रखी है पूरी की पूरी, जाकर देखो तो सही। अनेकार्थक शब्द, शब्द युग्म, संज्ञा शब्द ये बता दूंगा, शब्द शुद्धि, अशुद्धि शब्दों का शुद्धिकरण कैसे करते हैं, शब्दगत शुद्धि का कारण क्या होता है, वाक्य शुद्धि, वाच्य क्या होते हैं, क्रिया क्या है, वाक्यांश के लिए एक शब्द, मुहावरे, लोकोक्ति, अंग्रेजी के परिभाषिक शब्द, ये बहुत अच्छे तरीके से बता दूंगा। ऐसा बताऊंगा कि आप वर्ड देखते ही पता चल जाएगा। सरल, संयुक्त और मिश्र अंग्रेजी के जो वाक्य होते हैं उनका रूपांतरण करना, फिर उनको हिंदी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना, और कार्यालय पत्र के जो है पत्र वगैरह होते हैं आपके, जो मतलब अर्जी वगैरह आप लिखते थे ना पहले, वो लिखी हुई होगी, उसमें आपको फिलिंग द ब्लैंक्स दे रखे होंगे, उनको भरना है। ये हिंदी का सिलेबस है। और ये आपके इंग्लिश का सिलेबस है भाई। इंग्लिश में भी वही है, सब जो हिंदी में है वो के वो इंग्लिश में है, ठीक है, पैटर्न वही है, देख लो। इसमें टेंस है आपके, फिर वॉइस है, नरेशन है, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस है, assertive to negative, interrogative, exclamatory, vice versa, आर्टिकल्स है, प्रीपोजिशंस है, ट्रांसलेशन करना है आपको, सिंपल का हो सकता है हिंदी से इंग्लिश में और इंग्लिश से हिंदी में। करेक्शन करना आपको पड़ेगा, जैसे सब्जेक्ट में, वर्ब में, एग्रीमेंट में, डिग्री ऑफ एडजेक्टिव में, कनेक्टिव्स में, वर्ड्स रॉन्ग जो यूज हुए उनको ग्लॉसरी कर लिख के भी पड़ेगी आपको। ऑफिशियल टेक्निकल टर्म्स वगैरह जो होते हैं हिंदी वर्जन दे रखा होगा उनका, synonyms, antonyms, one word, forming new word, आपको कुछ प्रीफिक्स और सफिक्स दे रखे होंगे उससे नया वर्ड बनाकर बताना है। कंफ्यूजेबल जो वर्ड्स होते हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। कंप्रहेंशन आएगा आपके, और एक नॉलेज आपको होना चाहिए किसका, official, demi official, circulars, notice, tender, इन सब का जो है आपको पता होना चाहिए कि भाई कैसे लिखे जाते हैं, यानी टेंडर जो है वो कैसे लिखा जाता है। तो टेंडर लिखा हुआ है, फिर उसमें आपको बीच में जो है फिलिंग द ब्लैंक्स दिए जाएंगे, वो आपको भर के आने हैं, ठीक है। ये है आपका सिलेबस, इसके अंदर भी वही है, ऑब्जेक्टिव टाइप का है, सौ नंबर का है और डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, पिचहत्तर हिंदी के होंगे और पिचहत्तर इंग्लिश के होंगे और तीन घंटे मिलेंगे, सभी इक्वल मार्क्स या नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। दोनों में ही चालीस चालीस परसेंट का रूल है, तो आपको सौ सौ में से चालीस चालीस नंबर तो लाने ही लाने हैं, और सौ में से चालीस चालीस लाने ही हैं। इसका मतलब अगर हम देखें दोस्तों तो आपके देखो डेढ़ सौ क्वेश्चन है, कितने, डेढ़ सौ क्वेश्चन है और सौ नंबर का पेपर है। तो अगर हम देखें दोस्तों तो ये बताइए कि भाई सौ में अगर हम डेढ़ सौ का भाग दें तो एक क्वेश्चन निकल कर आता है जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स का, कितना, जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स का। और इसके हिसाब से अगर हमें चालीस नंबर लाने हैं तो हमें कितने क्वेश्चन करके आने पड़ेंगे सेकंड पेपर में देखें तो मैं आपको पूरी स्ट्रेटजी बता देता हूँ। तो आपको देखो इस वाले पेपर में डेढ़ सौ में से ओनली एंड ओनली सिक्सटी वन क्वेश्चन करने हैं तो आपके चालीस परसेंट आ जाएंगे। ऐसे ही उसमें भी डेढ़ सौ में से आपको केवल सिक्सटी वन करने हैं, यानी पहले पेपर में अगर किसी के सामान्य ज्ञान याद नहीं हो रहा है, उसको सामान्य ज्ञान समझ में नहीं आ रहा है, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स कुछ भी समझ में नहीं आ रही उसके, तो वो पूरी छोड़ सकता है। वो अगर सिर्फ और सिर्फ सामान्य विज्ञान और गणित ये दो सब्जेक्ट भी तैयार करके चला जाए तो डेढ़ सौ में से भाई दो उनके दोनों के मिला के आराम से सिक्सटी वन क्वेश्चन तो कर ही लेगा। तो गणित और विज्ञान ही तैयार कर ली, दो सब्जेक्ट ही, तो भी आप सिलेक्शन ले सकते हैं। और इसमें केवल आपने हिंदी भी तैयार कर ली तो आप सिलेक्शन ले सकते हैं। तो जिसको दोस्तों केवल अपने ऊपर विश्वास है कि टाइपिंग में तो मैं सौ में से सौ लेकर आ सकता हूं और उसको तो बस ये रिटर्न वाला क्वालिफाई हो जाए, उससे तो क्वालिफाई नहीं हो रहा है, तो वो क्या करे पता है, सिर्फ और सिर्फ गणित और विज्ञान और हिंदी, ये तीन सब्जेक्ट भी तैयार कर लेगा ना, क्वालिफाई तो हो गया वो। अरे तो पहले क्वालिफाई करें हम। क्वालिफाई करने के लिए हमें थोड़ी सी दिमाग लगाने की ज़रूरत है, ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। जिसने दोस्तों ये दिमाग लगा लिया, बताओ क्या उसका सिलेक्शन नहीं होगा? अरे भाई वो वैसे ही हो जाएगा सेलेक्ट यार, देखो तो सही आप, हो रहा है कि नहीं हो रहा सिलेक्शन उसका। ये तीन सब्जेक्ट भी तैयार करता है तो पिचहत्तर क्वेश्चन यहाँ आ रहे हैं, जबकि हमको तो इकसठ इकसठ क्वेश्चन ही करने हैं। अरे तीन सौ में से देखो डेढ़ सौ इस क्वेश्चन में और डेढ़ सौ उसमें क्वेश्चन, तीन सौ क्वेश्चन हुए। तीन सौ में से हमको करके कितने आने पता है? अगर हम एक सौ बाईस क्वेश्चन करके आ गए हमारा सिलेक्शन हो जाएगा हंड्रेड एंड वन परसेंट। एक सौ बाईस क्वेश्चन सही करके आ गए, हमारा सिलेक्शन हो गया। यानी हमें छोड़कर कितने आने हैं? एक सौ अस्सी क्वेश्चन। तो भी हम पागलों की तरह पता नहीं क्यों पढ़ते रहते पढ़ते रहते हैं। तो ये चीज़ को जिसने समझ लिया उसका सिलेक्शन निश्चित रूप से हो जाता है। और ये चीज़ मैं समझ गया था और इसीलिए मेरा सिलेक्शन हो गया। मेरी इंग्लिश वीक थी, मैंने इंग्लिश में सिर्फ दस क्वेश्चन सही करे, बाकी पैंसठ क्वेश्चन छोड़ दिए। तो भी देखा आपने पिचहत्तर इसके और दस उसके, पिचासी क्वेश्चन सही करके आ गया। करने कितने थे? इकसठ। मेरा तो सिलेक्शन हो गया था, इसीलिए तो बयालीस नंबर है मेरे सेकंड पेपर में। इंग्लिश आती नहीं है, बस वो प्रीपोजिशन और वो थोड़ा बहुत जो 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 आता था वो सिनोनिम एंटोनिम रट रखे थे, उनसे काम हो गया था। तो आप भी ये कर सकते हैं, जो सब्जेक्ट वीक है उसको छोड़िए एक बार के लिए, पहले जो स्ट्रांग है उसको इतना स्ट्रांग करिए कि उसमें आप निश्चित रूप से कह सके कि इतने क्वेश्चन मेरे सही होंगे। मैंने हिंदी इतने अच्छे से तैयार कर रखी है और मैंने इतनी पढ़ा रखी थी कि मेरे हिंदी में मुझे पता था कि पिचहत्तर में से साला एक क्वेश्चन इधर से उधर नहीं हो सकता, बस दो चार क्वेश्चन गलत थे वो हुए गलत, बाकी मैंने 67 क्वेश्चन हिंदी में मेरे सही थे। पिचहत्तर में से 67 सही है। अरे आठ क्वेश्चन ही तो है, आठ में से तीन चार तो गलत थे वो तो छोड़ दो, तो चार क्वेश्चन ही तो गलत हुए, तो इतनी तो भाई हो सकते हैं, तीन चार क्वेश्चन तो गलत होंगे ही होंगे। तो देखा स्मार्ट स्ट्रेटजी से मैंने सिलेक्शन ले लिया था। अब मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है तो आप हिंदी छोड़ सकते हैं, और दोनों अच्छी है या दोनों ठीक ठाक है तो दोनों में चालीस चालीस क्वेश्चन करने का प्रयास करिए, और दोनों में कैसे भी मिलाकर आप जो है इकसठ क्वेश्चन सही करिए पहले, उसके बाद आगे बढ़िए। इकसठ से बासठ, तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ, सड़सठ, अड़सठ जाने में टाइम नहीं लगेगा, पहले इकसठ क्वेश्चन सही करने में हमारी हालत ख़राब होगी। ठीक है, ये सिलेबस और ये पूरा जो है पीडीएफ आप लोगों को आप हमारे टेलीग्राम चैनल RAJASTHAN ACADEMY SIROHI पर मिल जाएगा। और आप लोगों को मैंने सिलेबस बता दिया, सिलेबस और सब्जेक्ट बता दी कि क्या-क्या पढ़ना है। सिर्फ पढ़ना क्या है हमें, Rajasthan geography, Rajasthan art and culture, economy, तीन सामान्य विज्ञान, गणित, पाँच हिंदी और इंग्लिश, सात सब्जेक्ट ही पढ़ने हैं। कितने? सात। और अगर आप सिलेबस में देखोगे तो आपको ज़्यादा सब्जेक्ट दिखेंगे, उसमें भी मेरी गलती नहीं है। करंट अफेयर देख रहे हैं कि आप अगर छोड़ भी रहे हैं तब भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। मैं बता रहा हूँ, मैंने मेरा करंट अफेयर आज तक नहीं पढ़ा है, हाँ, मैं आप लोगों को पढ़ाने के लिए ज़रूर अब सीख चुका हूँ कि मुझे क्या पढ़ाना है, कैसे क्वेश्चन बनते हैं, ये मेरे को पता है और मैं क्वेश्चन कर भी लेता हूँ करंट अफेयर का, क्योंकि मैं न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत है। तो आपको थोड़ा सा जो है दोस्तों स्मार्ट दिमाग लगाने की ज़रूरत है। आप डेली बस न्यूज़पेपर एक बार सरसरी निगाहों से निकाल लेते हैं ना, तब भी आप करंट अफेयर के तीन चार क्वेश्चन तो वैसे ही करके आ जाते हैं। तो क्यों फालतू में दिन के पाँच पाँच छः छः घंटे खराब करें हम, समझ रहे हैं ना बात। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे अब इनकी क्लासेस के अंदर, यानी अब हम मिलने वाले हैं LDC की क्लास के अंदर। अगर आप लोगों को मज़ा आया वीडियो देखने में, समझने में, और पूरा पैटर्न समझा दिया है मैंने ट्वेल्थ पास कैंडिडेट के लिए, lab assistant के बाद में अगर कोई अच्छी वैकेंसी है तो वो ये है। और इसमें भी अगर आपको अच्छे मार्क्स आ जाते हैं, अच्छी रैंक पर हैं, और आपको अगर शासन सचिवालय वगैरह मिल जाए तो आप बहुत अच्छी पोस्ट पर हैं और बहुत अच्छी जगह पर पहुंच चुके हैं, क्योंकि वहाँ सैलरी भी आपकी ज़्यादा होगी नॉर्मल LDC से, वहाँ आपका पावर अलग होगा, आप एक सचिवालय यानी आप आईएएस ऑफिसरों के साथ में काम करेंगे हर बार, तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है कि आप आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, love you all of you, take care and please share with your friends.